इस वीडियो में हम न्यू बॉर्न बेबी के लिए शूज़ तैयार करेंगे। दो कलर कॉम्बिनेशन से हम ये शूज़ तैयार करेंगे। इन शूज़ को हम इस ड्रेस से मैच करते हुए बनाएंगे। इस पूरी ड्रेस और कैप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से आप चाहो तो इन वीडियो को भी देख सकते हो। इन्हें बनाने के लिए हम सबसे पहले पैर के नीचे के पार्ट को अंडाकार शेप में कट करेंगे। इसके लिए मैंने कार्डबोर्ड के पेपर पे एक पैटर्न ड्रॉ करके रखा है, जिससे कि हमें इसे बार बार कट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
लेंथ हमने इलेवन ली है, ऊपर से फाइव, नीचे से सेवन।
लेंथ आप देख सकते हो मैंने 11 सेंटीमीटर ली है। सबसे ऊपर से हमने विड्थ जो है वो 5 सेंटीमीटर ली है और सबसे नीचे हमने विड्थ 7 सेंटीमीटर ली है।
अब इसे हम अंडाकार शेप में इसकी cutting करेंगे।
इसे हम जैसे शूज़ का सोल रहता है उस शेप में कट करेंगे। अब इसी शेप के अकॉर्डिंग हम वेलवेट पीस के फोर पीसेस कट करेंगे। फोम के मैंने दो पीस कट किए हैं। इसे हम दो पीसेस के अंदर सेट करेंगे जिससे कि एक सॉफ्ट सोल तैयार हो जाएगा। अब जी ऐसे के ऐसे ही सेट रहे, बिल्कुल भी हिले ना, इसलिए हम चारों साइड से सिलाई लगा लेते हैं। सिलाई लगाने के बाद अब इसके ऊपर का पार्ट हम कट करेंगे। इसके लिए मैंने मेरा पुराना वेलवेट का कुर्ता लिया है। इस फैब्रिक का मैं पहले भी बहुत कुछ तैयार कर चुकी हूँ। वेलवेट की कैप भी मैंने इसी फैब्रिक से तैयार की है। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ऊपर का पार्ट तैयार करने के लिए अब सिर्फ हमें एक रुमाल के आकार जितना फैब्रिक ही चाहिए। इसे फैब्रिक के ऊपर रखते हुए भी आप फैब्रिक की cutting कर सकते हो या फिर इसका आप मेजरमेंट ले लें। इसकी जो विड्थ है वो आप देख सकते हो 11 इंच है। अब 11 बाय 11 का हम एक स्क्वायर पीस कट कर लेते हैं। इसे हम डबल फोल्ड करते हुए पहले सेंटर में से कट कर लेते हैं। अब दोनों पैरों के लिए दो पीस तैयार हो गए हैं। नीचे की साइड हम ये शेप अटैच करेंगे। ऊपर भी आप इसे अटैच कर सकते हो और ऊपर की साइड हम इसे शूज़ की शेप देंगे। ऊपर की साइड हम थ्री एंड हाफ पे मार्क लगाएंगे और ओपन साइड की तरफ से हम टू एंड हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। अब इसे हम शूज़ की शेप देते हुए मिला देते हैं। नीचे की साइड से हम हल्की सी राउंड शेप दे देते हैं। अब मार्क के अकॉर्डिंग हम इसकी cutting कर लेते हैं। अब दूसरे शूज़ की भी हम इसी तरीके से cutting कर लेते हैं। इसे हम नीचे रख के दोनों को एक साथ भी कट कर सकते हैं। अभी हम साइड की सिलाई लगाएंगे और नीचे से हम राउंड शेप में घुमाते हुए इसे अटैच करेंगे। दोनों शूज़ की मैंने साइड की सिलाई लगा ली है। अब जो नीचे का पार्ट है उसे हम गोल गोल घुमाते हुए अटैच करेंगे। शूज़ को मैंने सीधा कर लिया है। अब इसे दोबारा उल्टा करते हुए हम जो बाकी की सिलाइयाँ बची हैं उसे भी कंप्लीट कर लेते हैं। फोर एंड हाफ इंच तक की मैंने एक लूज़ इलास्टिक ली है।
इसे हम ऊपर की साइड जिस तरीके से हम नेफा फोल्ड करते हैं उस तरीके से रखते हुए सिलाई लगाएंगे। स्टार्टिंग में और लास्ट में हम लास्टिक के ऊपर सिलाई लगाएंगे जिससे कि वो एक जगह सेट हो जाए। लास्टिक को हमने अंदर इंसर्ट कर लिया है। अब जो लास्ट की बची सिलाई है उसे हम लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद अब इसे हम सीधा कर लेते हैं और इसी के साथ ये शूज़ बनकर बिल्कुल रेडी हैं।